A very good morning everyone. So today's class is all about कि आपको जो लॉ का पेपर आएगा CA FOUNDATION में उसको प्रेजेंट कैसे करेंगे। CA FOUNDATION में जो आपको पेपर आएगा उसके प्रति एग्जाम में जिन टिप्स को यूज करना है, जिन प्रेजेंटेशन टिप्स को यूज करना है, उनको मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूँगी and I will help you out to score more in your law paper. जो बच्चे बेसिक गलतियाँ करते हैं उनको कंसिडर करते हुए मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगी कि क्या टिप्स हैं, क्या प्रेजेंटेशन टेक्निक्स हैं जिनको कि आपने प्रॉपरली यूज करना है। ठीक है, एक और चीज, जहाँ तक अकाउंट्स, मैथ्स, Economics का सवाल है, as far as your other papers are concerned, you go for 90 plus, you get 80 plus, right? When it comes to law, I try to be very frank, आपका टारगेट होना चाहिए टू स्कोर 60 प्लस। ठीक है, 60 plus is considered to be distinction in law, right? तो लेट्स गेट स्टार्टेड। इसमें मैं डिस्कस ये करूँगी कि आप कैसे 60 प्लस स्कोर कर सकते हो या क्या चीजें आपको हेल्प करेंगी पेपर में, राइट? सबसे पहले आपको पता है कि आपके पेपर में आपके पास 5 चैप्टर्स हैं, राइट? जब आपने उस एक दिन में पढ़ना है तो आपके पास टोटल लॉ में 5 चैप्टर्स हैं। उन 5 चैप्टर्स में से मैं आपको ये दे रही हूँ वेटेज अकॉर्डिंग, मैं बात कर रही हूँ वेटेज अकॉर्डिंग। वेटेज को दिमाग में रखते हुए फर्स्ट प्रायोरिटी बेसिस पे रैंक नंबर 1 आता है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का, रैंक नंबर 2 आता है सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट का, रैंक नंबर 3 आता है पार्टनरशिप एक्ट का, रैंक नंबर 4 आता है कंपनीज एक्ट का और रैंक नंबर 5 आता है एलएलपी एक्ट का। रैंक नंबर 5 आता है एलएलपी एक्ट का। ठीक है, अब आपको पता है आपका ये 5 जो एक्ट्स हैं ये टोटल आपके 60 मार्क्स के हैं, जिसमें कि 10 मार्क्स के आसपास की कम्युनिकेशन है और थर्टी, 30 मार्क्स का आपका पीसीआर है, राइट? अब इस 60 मार्क्स को कैसे उन्होंने बाइफ्रिकेट किया होगा?
आपको मैंने वेटेज दे दी है, जो लास्ट चैप्टर है वो चार से पांच नंबर से ज्यादा नहीं आता, ठीक है। जो लास्ट चैप्टर है वो अप्रोक्सीमेटली फाइव मार्क्स खींचता है, अप्रोक्सीमेटली फाइव मार्क्स खींचता है। जो कंपनीज एक्ट है वो अप्रोक्सीमेटली दस से पंद्रह नंबर खींचता है, ठीक है। तो बाकी के जो फोर्टी मार्क्स है, बाकी के जो फोर्टी मार्क्स हैं वो उन्होंने ऊपर वाले तीन एक्ट्स के साथ प्ले करने हैं और प्रैक्टिकलिटी में maximum weightage Indian contract act eighteen seventy two की है, ठीक है। अब जब आपको पेपर में क्वेश्चंस आते हैं, पहले तो आपको ध्यान देना है जिस चीज के लिए कि आपको आंसर्स को क्रैम नहीं करना। आपको जब पढ़ना है, रिवीजन करनी है, आपको आंसर्स को क्रैम नहीं करना, ठीक है। सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि आप टू द पॉइंट लिखें, राइट। अब आपके पास जो पेपर में क्वेश्चंस आएंगे वो क्वेश्चंस की जो कैटेगरी होगी, या तो वो डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा क्योंकि आपका थ्योरेटिकल पेपर है, आपको लिखना पड़ेगा लॉ के पेपर में, राइट। एक डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, एक आपको केस स्टडी आएगी, या आपको पेपर में डिफरेंशिएट आएगा। ये तीन तरह की कैटेगरी के क्वेश्चंस आपके पेपर में हो सकते हैं, डायरेक्ट, केस स्टडी या डिफरेंशिएट का क्वेश्चन, राइट। अब अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आता है तो make sure, make sure you start with section, you write your proper subsection properly, इसके मार्क्स होते हैं। और जब आप सेक्शन या सब सेक्शन को लिखते हो और आप कॉन्फिडेंट इनफ हो, उसको पेंसिल से अंडरलाइन करना जरूरी है क्योंकि सारा पेपर आपने ब्लैक पेन से करना है। इसको पेंसिल से अंडरलाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और यहां पे आप सेक्शन लिख के नीचे क्या ले देते हो, एक्सप्लेनेशन। जो भी उन्होंने टॉपिक आपसे पूछा है उसकी आप आगे दे देते हो एक्सप्लेनेशन। ये एक डायरेक्ट क्वेश्चन होता है, राइट। अगर आपको पैराग्राफ में लिखना है तो काइंडली मत लिखिएगा, जितना ज्यादा बुलेट्स बना के लिखेंगे उसके ज्यादा मार्क्स होते हैं, राइट। सबसे बड़ी गलती बच्चे जो करते हैं वो क्वेश्चन नंबर लिखने में करते हैं। आज भी जब मैं पेपर्स चेक करती हूँ मुझे बहुत सारे ऐसे पेपर्स मिलते हैं जिसमें आप क्वेश्चन नंबर की गड़बड़ करते हो। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि जब आप किसी पेपर को लिखने जा रहे हैं, अगर सपोज कर लो ये आपका पूरा पेज है तो आपको इस पेज में इस कॉलम को साइड पे रखना है। अगर उन्होंने वहां पे एग्जामिनेशन में कॉलम मेरे ख्याल से नहीं दिया होता तो आपका फर्स्ट काम बनता है कि आप कॉलम क्रिएट करें।
इस कॉलम में आप क्वेश्चन नंबर के अलावा कुछ नहीं लिखेंगे। मतलब अगर आपको क्वेश्चन वन ए दिया है तो आपको प्रॉपर लिखना है question one bracket A sub part, और इसको भी आपको पेंसिल से अंडरलाइन करना है। अब अगर आपके इस क्वेश्चन में कोई बुलेट्स हैं, आपने कॉलम में नहीं लिखने, आप यहाँ पे बुलेट्स करके लिखेंगे, यहाँ पे। इसका मतलब है जो क्वेश्चन नंबर लिखने का कॉलम है ये आपका सारा एम्प्टी रहेगा। आप इस कॉलम में कुछ भी और नहीं लिखेंगे other than the question number, right, other than the question number. दूसरी ट्रिक जो मैं आपको सिखा रही हूं, आपका क्वेश्चन क्लियरली हाईलाइट होना बहुत जरूरी है। कुछ बच्चे करते हैं क्वेश्चन वन ऊपर एक बार ही लिख के जब आप उसके सब पार्ट्स करते हो, आप यहां पे तो ए लिख देते हो, जब आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मान लो ये आपका पेज है, जब आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हो आप वहां पे सीधा लिख देते हो बी। ऐसे नहीं लिखना है। You will not represent, this is wrong. You will represent question one का बी पार्ट, क्वेश्चन वन का B part, you will represent it this way, right. और फिर अगर उस क्वेश्चन में कोई बुलेट्स हैं तो आप उसको कॉलम में कृपया करके नहीं लिखेंगे, सब चीजों को आप सेपरेटली लिखेंगे, राइट। और ट्राई हर क्वेश्चन फ्रेश पेज से कीजिए। ये जो पास्ट ईयर में पेपर्स देखे गए हैं, जो बच्चे अच्छा स्कोर करते हैं उनके लिए ये बहुत जरूरी है, हर क्वेश्चन को फ्रेश पेज से स्टार्ट करना, चाहे वो सब पार्ट ही क्यों ना हो, राइट। आगे नेक्स्ट हम चलते हैं, दूसरा आपका क्वेश्चन आता है केस स्टडी रिलेटेड। अब केस स्टडी रिलेटेड क्वेश्चन वो कई बारी दो नंबर में भी डालते हैं, चार नंबर में भी डालते हैं, पांच नंबर में भी डालते हैं, छह नंबर में भी डालते हैं। तो जब आपको केस स्टडी का क्वेश्चन दिया गया है, केस स्टडी के क्वेश्चन में सबसे पहला दो या चार नंबर के क्वेश्चन को आपको डायरेक्ट करना चाहिए। डायरेक्ट करने का मतलब है आप सेक्शन मेंशन करो, सेक्शन मेंशन करो, उसके बाद लिखो प्रोविजन अकॉर्डिंग टू लॉ, जो लॉ उस सेक्शन का बोलता है, और उसके बाद जो उन्होंने आपको ऊपर क्वेश्चन फॉर्म में एग्जाम्पल दिया हुआ है उसको डायरेक्टली क्या कर दो, कंक्लूजन। ये आपका दो नंबर का बन जाएगा या आपका तीन नंबर का क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन चार, पांच या छह नंबर का दिया है तो उसको भी आप चाहो तो इसी तरीके से कर सकते हो, बट मैं सजेस्ट करती हूँ कि आप उसमें पैटर्न फॉलो करो। सबसे पहले आपको देना चाहिए पॉइंट डिसाइडेड। पॉइंट डिसाइडेड में आप ये लिखते हो कि इस, ये जो एग्जाम्पल केस स्टडी आपने पढ़ी है ये किस टॉपिक्स ऑफ लॉ से लिंक्ड है। सेकंड पॉइंट आप लेते हो सेक्शन रेफर्ड। इसका मतलब होता है जो आपने पॉइंट नंबर वन में एक एक्सप्लेनेशन लाइन ऑफ लॉ लिखी है वो कौन से सेक्शन में आती है।
थर्ड पॉइंट होता है facts as per law. Facts as पर लॉ का मतलब होता है कि जो आपने पॉइंट डिसाइडेड में हेडिंग दिया और जो ऊपर सेकंड नंबर पॉइंट में सेक्शन रेफर्ड का नंबर दिया उसको डिटेल में एक्सप्लेन करना, ठीक है। फोर्थ पॉइंट आपके पास आता है explanation according to the case. उसमें आएगा एक्सप्लेनेशन ऑफ केस। जो केस स्टडी उन्होंने आपको ऊपर क्वेश्चन में दी है, आप उसके बारे में डिस्कस करोगे कि आपको कैसे पता लगा कि ये पॉइंट डिसाइडेड इसमें लगता है। नाउ बच्चे मोस्टली यहाँ पे गलती करते हैं। अगर आपको ये नहीं आ रहा और आप किसी दुविधा में फंस गए हो तो the best trick to do this thing is जो उन्होंने दिया है उसको थोड़े से वर्डिंग को चेंज करके एज इट इज लिख दो। अगर नहीं आता just to play safe. Otherwise जो बच्चे मेरे से पढ़े हैं उनको पता है मैंने टेक्निक सिखाई है कि इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, राइट। फिफ्थ, अगर आपको सेम कॉन्सेप्ट के प्रति कोई लीडिंग केस याद है तो आप ये फिफ्थ पॉइंट बनाएँगे, नहीं तो आप इस फिफ्थ पॉइंट को इग्नोर कर देंगे। और सिक्स्थ पॉइंट आपके पास आएगा कंक्लूजन। कंक्लूजन कभी भी पैराग्राफ बड़े-बड़े में नहीं लिखना। उन्होंने जो भी केस स्टडी के एंड में आपसे क्वेश्चन पूछा होता है, आपने जस्ट उसको वन लाइन में आंसर करना है कि yes the case is valid, yes he can move to the court, no this is not valid. आपने कभी भी conclusion yes no valid not valid beginning of the question में नहीं लिखते हैं, वो क्लमजी लगता है, राइट। तो this is the way of presenting a specifically case study, ठीक है। आगे जो डिफरेंशिएट का क्वेश्चन है वो मैंने आपको बताया हुआ है कि आप पहले बेसिस लिखेंगे, basis then you will differentiate. Now अगर क्वेश्चन मोस्टली डिफरेंशिएट का तीन नंबर में आता है, अगर आपको थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आया है, आप सिर्फ तीन लिख के आएँगे तो वो आधा नंबर या एक नंबर देंगे। एटलीस्ट उसमें सिक्स पॉइंट्स देने जरूरी हैं। At least try to give six points. Now understand the trick of scoring in differentiate. Now जब आपको वो दो नंबर में डिफरेंशिएट डालते हैं, मान लो उन्होंने पब्लिक कंपनी और प्राइवेट कंपनी में डाल दिया, आप लोग क्या करते हो, पब्लिक कंपनी प्राइवेट कंपनी का सेक्शन दे दिया एक, वो शेयर दे सकते हैं का पॉइंट दे दिया दो। नाउ जब एग्जामिनर दो नंबर या तीन नंबर का डिफरेंशिएट का क्वेश्चन डालता है, वो वहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस सर्च करता है। अगर आपने चिंदी मिंदी डिफरेंस दे दिए, बस फटाफट खत्म करने की क्वेश्चन किए हैं। मैंने पास्ट ईयर्स में बच्चों के पेपर्स वहां से चेक्ड पेपर्स मंगवा के ये चेक किया है, वो नंबर नहीं देते, वो दो में से पॉइंट टू फाइव या पॉइंट फाइव दे देंगे, जस्ट बिकॉज आपने डिफरेंस तो पूरा लिखा, आपके माइंड में होगा क्वेश्चन तो पूरा किया, नंबर क्यों नहीं मिले? क्योंकि नंबर वो उसको देंगे जिसने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस लिखे होंगे, ना कि सिर्फ डिफरेंस लिखने के लिए लिख दिया। तो हमेशा याद रखना है, जिस क्वेश्चन के नंबर सबसे कम होते हैं उसको स्कोर करने के लिए आपको टू द पॉइंट और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को रेफर करना जरूरी होता है। तो अगर आप अनइम्पॉर्टेंट डिफरेंसेस के पॉइंट्स लिखाओगे, चाहे आपने क्वेश्चन पूरा कंप्लीट क्यों ना किया हो, आपको उतने मार्क्स नहीं मिलेंगे। ठीक है जी, तो ये था बेसिकली आप क्वेश्चन को कैसे रिप्रेजेंट करोगे। नाउ आपने जिन चीजों का बेसिकली ध्यान रखना है, आपने लिखना सिर्फ ब्लैक पेन से है। तो जो बच्चे लिख लिख के प्रैक्टिस कर रहे हैं वो काइंडली नियम बना लो कि हाथ में तुम्हारे ब्लैक पेन होना चाहिए। ठीक है, as far as your highlighting is concerned, आपको कोई और कलर का पेन यूज करना अलाउड नहीं है। आप हाईलाइटिंग सिर्फ पेंसिल के साथ कर सकते हो, highlighting with pencil. Now understand this thing, if you underline like this वो अटपटा लगेगा, if you underline like this वो ज्यादा इजीली विजिबल होता है। कुछ बच्चों को आदत होती है, मैं बोलती हूं कीवर्ड्स को अंडरलाइन करना बहुत जरूरी है, keywords underline, try and understand, word या words does not mean a complete sentence. जब आप एक पैराग्राफ में आधी से ज्यादा चीजें अंडरलाइन कर देते हो, वो पेपर भी एग्जामिनर को क्लमजी लगता है। ट्राई एंड अंडरस्टैंड, आपने एग्जामिनर को एक सजी सजाई थाली देनी है। Understand, he has to check lakhs of paper. Your paper need to be neat, your paper need to be up to the mark, your paper need to be to the point. अगर आप कोई भी कहानियां लिख रहे हो, आप एक्स्ट्रा लिख रहे हो या एग्जामिनर को एक कॉम्प्लिकेटेड पेपर चेक करने के लिए दे रहे हो, वो आपको नंबर नहीं देंगे। ठीक है, तो कीवर्ड्स को अंडरलाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, फिर बच्चे मोस्टली मेरे से पूछते हैं कि अगर फोर या फाइव मार्क्स का क्वेश्चन मैम आ जाता है उसकी लेंथ कितनी रखें। मैं अपनी क्लास में हमेशा ये बोलती हूं कि क्वेश्चन की लेंथ के अकॉर्डिंग कभी मत जाओ। As far as CA is concerned, वो हमेशा अपने की पॉइंट्स ढूंढते हैं। उनको अगर वो की पॉइंट्स मिल गए फिर चाहे तुम्हारा क्वेश्चन पाँच लाइनों में खत्म हो, चाहे डेढ़ पेज में खत्म हो, इट डजेंट मैटर। लेकिन स्टिल कुछ बच्चे स्टक टू कर जाते हैं कि प्लीज मैम बता दो कि चार से पाँच नंबर के क्वेश्चन में हम कितना लिखें। तो उन बच्चों के लिए मैं बता रही हूं कि अगर आपको फोर टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन आता है तो आपने अप्रोक्सीमेटली वन पेज तो लिखना ही लिखना है, ठीक है। और अगर आपके किसी टॉपिक के हेडिंग्स बनते हैं, जैसे कि exceptions to no consideration no contract, आपके हेडिंग्स टू द पॉइंट होने चाहिए, to the point with section sub section, तो ही आपको उसके मार्क्स मिलेंगे। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, try to maintain sequence, try to maintain sequence. What does this means? अगर आपने फर्स्ट क्वेश्चन पहले अटेम्प्ट किया है तो आप उसके सारे सब पार्ट्स एक साथ करोगे। कुछ बच्चे क्या करते हैं, जब क्वेश्चन नंबर वन करते हैं तो क्वेश्चन नंबर वन करते वक्त क्वेश्चन वन ए किया, उसके बाद क्वेश्चन वन सी करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन वन बी करते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज ये भी मत कीजिए, क्योंकि इस बार जब आप पेपर देने वाले हैं एग्जामिनेशन हॉल में बच्चा काफी होगा, काफी बच्चे पिछले टाइम के बच्चे भी बैठे हैं बिकॉज ऑफ कोरोना थिंग्स। तो कंसिडरिंग दैट आपने सीक्वेंस मेंटेन करनी है। सीक्वेंस मेंटेन करने का मतलब है अगर क्वेश्चन वन ए पहले किया तो क्वेश्चन वन बी ही नेक्स्ट करोगे और क्वेश्चन वन सी ही करोगे। सारे सब पार्ट्स एक साथ करने जरूरी होते हैं। अगर आप किसी क्वेश्चन का एक सब पार्ट एक जगह करते हो और थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्वेश्चन करने के बाद आप उसका फर्स्ट क्वेश्चन का अगला सब पार्ट वहां कर देते हो, उसके आपको जीरो मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। और बहुत जरूरी है बेटा, आपका पेपर सर पे है। All the best, I hope you will score, no I don't hope, I am very confident that you will gonna score very well. तो बेसिकली आपने याद रखना है कि आपने अगर क्वेश्चन पेपर स्टार्ट किया, रीड इट केयरफुली। आपने, आपके पास थ्री आवर्स का टाइम है, लेकिन अपने दिमाग में तीन घंटे मत कंसिडर करो, ढाई घंटे कंसिडर करो। कोशिश करो कि थर्टी टू थर्टी फाइव मिनट्स में पहले आप अपना बीसीआर फिनिश करोगे और उसके बाद टू आवर्स आप लॉ को ग्रांट करोगे। जो बच्चे फोर्टी या फोर्टी फाइव मिनट्स के विद इन बीसीआर को नहीं छोड़ेंगे, उनका पूरा पेपर कंप्लीट नहीं हो पाता है। तो you have to be very strict about it. Keep your clock in front of you, keep your watch in front of you. The moment it strikes 45 minutes, आप बीसीआर से स्टेप बैक कर चुके होने चाहिए। Why? Because 15 मिनट आपको लॉ के क्वेश्चन पेपर को रीड करने में लगेंगे, क्वेश्चन के आंसर्स को सोचने में लगेंगे, तभी आप उसको प्रेजेंट कर पाओगे। बिकॉज ये सारा खेल प्रेजेंटेशन का है, टाइमिंग का है, जिसने जितना पढ़ा इन महीनों में कोई नहीं पूछेगा, जो उन तीन घंटों को सही तरीके से निभा के आएगा, ही विल बी द और she will be the rock star, right? So it is all here, it is all here how you deal it, right? तो बहुत जरूरी है अप्रोक्सीमेटली आप लेके चलिए कि अगर आपको जैसे कि मान लो सिक्स क्वेश्चंस आ जाते हैं और वो बोलते हैं उनमें से कोई भी फाइव कर लीजिए, whatever the case will be you will get. आप अपने दिमाग में लेके चलो आपके पास एक क्वेश्चन के सारे सब पार्ट्स को इंक्लूड करते हुए बीस मिनट से ज्यादा नहीं है उसको खत्म करने के लिए। अगर आप हर क्वेश्चन को ट्वेंटी मिनट्स में कवर करते जाओगे, हर क्वेश्चन को ट्वेंटी मिनट्स में कवर कर लोगे, all the sub parts I am talking about, आपका पेपर कंप्लीट हो जाएगा। आपकी ट्रिक ये होनी चाहिए कि अगर आपने क्वेश्चन नंबर वन शुरू किया है, you should end within thirty minutes. अगर नहीं हुआ तो जो भी क्वेश्चन वन का लास्ट सब पार्ट आप डील कर रहे हो उसको टू द पॉइंट लिखो and move on to the next question if you want to complete your paper. Understand, अगर इंस्टीट्यूट ने तीन घंटे दिए हैं तो कुछ सोच समझ के दिए हैं ना, उनको लगता होगा कि ये पेपर हाँ टफ है, लेट्स सी कौन बच्चा कंप्लीट कर पाएगा, राइट? तो make sure you use black pen, you highlight your points, हर क्वेश्चन फ्रेश पेज से स्टार्ट हो, सीक्वेंस मेंटेन करके रखना है, कोई भी आलतू फालतू की चीज नहीं लिखनी है, आपका पूरा कॉन्सेप्ट टू द पॉइंट होना चाहिए। If you want, try to show tabular representation, try to keep your section subsection crisp so that it is visible to the examiner. अगर सेक्शन आता है तो लिखना, नहीं आता तो गलत प्लीज मत लिख के आना, ठीक है? अगर आप इन सब ट्रिक्स को फॉलो करोगे और टू द पॉइंट लिखोगे और गलती नहीं करोगे, I am sure that you will gonna score sixty plus, ठीक है? So that's all for today. So all the best and let's see who will gonna rock. I know all the ICMians gonna rock, ठीक है? सो टेक केयर बच्चा लोग, बाय बाय।